Dear friends, very good morning and welcome to StudyGram portal. इस वीडियो में हम लोग 18 फरवरी के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं उनको हम लोग वन लाइनर के रूप में देखेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला one liner current affairs, rail मंत्रालय ने बताया है कि दिल्ली के किशनगंज में उसने एक कुश्ती अकादमी बनाने के लिए तीस दशमलव सात छह करोड़ रुपए अवमुक्त किए हैं। और अमेरिका ने सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है। और असम सरकार ने देश के प्रतिष्ठित उद्योगपति रतन टाटा जी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव प्रदान किया है। और दिल्ली की पुलिस ने स्मार्ट कार्ड सस्त लाइसेंस की शुरुआत की है। अगला करंट अफेयर्स है, भारतीय सेना के deputy chief of army staff के रूप में चन्नीरा पोनप्पा जी ने अपना पदभार संभाल लिया है। और श्रेयस अय्यर को कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपना नया कप्तान नियुक्त किया है। और केंद्र सरकार ने retired admiral vice admiral G Ashok Kumar को देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है। और तुर्की के राष्ट्रपति तैयब एर्दोगन ने तुर्की का नया नाम बदलकर तुर्कीये कर दिया है। नेक्स्ट करंट अफेयर्स हम लोग देखते हैं। सरकार ने वित्त वर्ष 2022 से 27 के लिए प्रौढ़ शिक्षा की नई योजना यानी न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को मंजूरी दे दी है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, यह परीक्षा में आ सकता है क्योंकि इसका ड्यूरेशन पूछ सकता है, यह कब से कब तक के लिए मंजूरी दे दी गई है, तो यह 2022 से लेकर 2027 यानी 5 साल के लिए इस योजना को मंजूरी दे दी गई है। और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने मोटरसाइकिल पर 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सिक्योरिटी स्टैंडर्ड के लिए सेफ्टी हार्नेस और क्रैश हेलमेट के उपयोग में संशोधन कर दिया है। और केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने सीड लॉन्च किया। सीड का मतलब है scheme for economic empowerment of DNTS. DNTS का फुल फॉर्म होगा denotified nomadic and semi nomadic communities. और टेरी ने यानी दो एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट्स के द्वारा 16 से 18 फरवरी के बीच में वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट, यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट यह वर्चुअल फॉर्म में आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट है उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक जो है उसमें भारतीय Railway की सबसे लंबी सुरंग जो कि टी फोर्टी नाइन है उसकी लंबाई बारह दशमलव सात पाँच आठ किलोमीटर इसको कनेक्ट कर दिया गया है। और बॉलीवुड के कंपोजर सिंगर बप्पी लहिड़ी का उनहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया है। और गवर्नमेंट ने 2021-22 के लिए रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छह मिलियन टन का अनुमान लगाया। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है और यह फैक्ट हमें इसलिए याद होना चाहिए कि जिसे मेंस में लिखने के लिए जब कृषि का क्वेश्चन आता है तो हम इसको जो अनुमान है इसको लिख सकते हैं तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छह मिलियन टन का अनुमान है। और नीति आयोग ने फोन पे के सहयोग से फिनटेक ओपन हैकाथन को लॉन्च किया है।
अगला करंट अफेयर्स है, रूस की रक्षा मंत्रालय ने क्रीमिया सैन्य अभ्यास को की समाप्ति की घोषणा कर दी है। यूक्रेन में साइबर हमला हुआ है और यूक्रेन की सेना, डिफेंस मिनिस्ट्री और बैंकों के वेबसाइट ऑफलाइन हो गए थे इसके बाद। और बांग्लादेश और अमेरिका ने बांग्लादेश और अमेरिका के एयरफोर्स ने 20 से 25 फरवरी के बीच में कोप साउथ 22 का अभ्यास आयोजित करेंगे। और भुवनेश्वर में राष्ट्रीय सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप चल रही थी, जिसमें केरल ने महिला खिताब जीत लिया है और हरियाणा ने पुरुष खिताब जीता है। तो ये रहे आज के important one liner current affairs. Video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो में अगर कोई कमी रह गई है और इसको और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। धन्यवाद।